हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? हम एक नया टॉपिक पॉलिटिक गवर्नेंस का लेकर के आए हैं। अभी न्यूज़ में रहा है, इस वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। कई पॉइंट ऑफ व्यू से, कई डायमेंशन से, कई जो है कि आपका एस्पेक्ट कंप्लीट होगा। सपोज करिए जैसे हमारी पार्लियामेंट होती है, क्योंकि जीएस पेपर टू जो मेंस का होता है और जीएस पेपर वन जो आपका जी प्रीलिम्स का होता है, उसके पास अगर आपका बात आपका वो जो है कि इस तरह से कर सकते हो ऑप्शनल पेपर है आईएएस के एग्जाम्स के लिए। जैसे मान लीजिए कि अगर बात करते हैं कि नहीं हम पॉलिटिकल साइंस या फिर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन या फिर कुछ भी ऐसा सब्जेक्ट रखते हैं जो गवर्नेंस के लिए या फिर अदर कोई पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होता है। एक जब मैं टॉपिक कवर करने जा रहा हूँ, इसमें अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट की सेवन जजेस बेंच ने एक अपनी वर्डिक्ट दिया है। इसमें इसने कहा कि ऐसा नहीं है कि जितने भी लेजिस्लेचर जो MP होते हैं, सांसद या विधायक जो भी लोग होते हैं, ऐसा भी नहीं है कि कुछ भी ये बोल करके चले जाएं और ये कहें कि हमें जो है कि संविधान से छूट मिली हुई है कि हम कुछ भी बोल सकते हैं। इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपके दिमाग में एक चीज़ जरूर आना चाहिए, क्या जो विधायक MP हैं बोल देते हैं उनके ऊपर कोई लागू चीज़ नहीं होती है, और जो बोलते हैं उनको कहाँ से जो कि पावर मिलती है। जब हम आर्टिकल संविधान का 105 एंड 194 की जब बात करते हैं तो कुछ चीज़ें हमें क्लियर होती हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल ही के अपने जजमेंट में ये चीज़ को क्लियर कर दिया है कि भाई ऐसा है ना, कुछ चीज़ें जो कि लिमिटेड होती हैं, आपको जो कि संभल के चलना चाहिए। हम बैठे हुए हैं, जब हम संविधान की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि वॉच ऑफ the constitution का जो है ये सुप्रीम कोर्ट की बात है, गार्जियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हमारी जो है कि जुडिशरी है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आज का जो टॉपिक मैं डिस्कस करने वाला हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने भी इस वर्डिक्ट का स्वागत किया है, और जिसे यहाँ पे दिखा है chief justice, chief justice chief justice deliver the verdict on the MP MLA bribery. Bribery का मतलब ये भी होता है कि आप वोट के बदले नो, वोट के बदले आप नोट लीजिए और दीजिए। जैसे मान लीजिए होता है ना कि कभी-कभी आपको सुनने में आता होगा कि जब वोटिंग चलती है तो लोग जो कैंडिडेट होते हैं पैसे कैश में बांटते हैं, या फिर कई गाड़ी में पकड़ा गया पैसा, ऐसा कुछ न्यूज में आती है। तो अगर इस कंडीशन में कुछ पाए जाते हैं उनके ऊपर कार्रवाई भी होगी। दूसरी यह भी चीज़ है कि जब ये पार्लियामेंट में होते हैं कुछ ऐसी चीज़ें बोलते हों जो अपमानजनक हो और जो कि समाज के लिए जो कि वो सही नहीं हो और लोकतंत्र के हिसाब से भी वो गलत हो, तो उनके ऊपर कार्रवाई भी हो सकती है। संविधान का जो आर्टिकल 105, 105 और 194, एक सौ चौरानवे जो आर्टिकल दिया गया है उसमें कुछ चीज़ें इनके प्रिविलेजेस वगैरह भी दी गई हैं, बट वो ऐसा नहीं है कि वो न्यायिक समीक्षा से ऊपर हो, मतलब जुडिशियल रिव्यू के अंदर ही आती। ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, कहा कि ऐसा बहुत ज़रूरी था, इस वजह से हम 1999 का जो जजमेंट दिया गया था उसको हम फिर से रिव्यू कर रहे हैं और फिर से हम एक डायरेक्शन जो कि प्रोवाइड करवाएंगे आपको। अगर मैं यहाँ पे आप लोगों से बात करना चाहूँ तो जो आर्टिकल दिया गया है इसमें कुछ चीज़ें बताई गई हैं, जो जजमेंट को लेकर के। ये दरअसल जब हमारी पांच जजेस बेंच की बनी हुई थी 1998 में, यहाँ पे देख सकते हो, उस केस में बोला गया था, J M M bribery case की कॉन्टेक्स्ट में बोला गया था। बट अभी और क्लियर कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर ऐसे कुछ चीज़ें आप बोलते हैं हाउस में या कमेटी में तो आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आता हूँ कि जो हमारे लीडर्स हैं या फिर जो लोग थे, इन लोगों ने इस वर्डिक्ट को किस पॉइंट ऑफ व्यू से देखने की कोशिश करते हैं। हालांकि यहाँ पे आपको तो छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा, लेकिन हम इसका जो सेकेंड पेज पे चलते हैं वहाँ पे आप देखेंगे तो बहुत ढेर सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। ठीक है, एक सेकेंड, यहाँ पे आप देख सकते हो तो 1993, 98 में जजमेंट आया हुआ था। कौन से आर्टिकल को लेकर के? आपका जो अनुच्छेद 1052 है, और फिर उसके बाद आप देखेंगे 1052 के बाद एक और आर्टिकल यहाँ पे आता है जिसको कहते हैं 194, उन नौ एक सौ चौरानवे जो संविधान में अनुच्छेद दिया गया 194 में, इस कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं। तो आपके दिमाग में ये भी आना चाहिए कि 105 एंड 195, एक 194, ये दोनों आर्टिकल किस कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं। तो हम आपको बता दें यहाँ पे दोस्तों कि जो आर्टिकल 105 है और 194 जो आर्टिकल है, इसमें देखिए, इसमें जो है कि जो MP होते हैं लोकसभा के, सॉरी लोकसभा की अगर बात नहीं करते, पार्लियामेंट की, ठीक है, पार्लियामेंट की मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि पार्लियामेंट जो है कि आपका तीन लोगों से मिलकर बनती है, एक प्रेसिडेंट होते हैं, एक लोकसभा होती है, दूसरी राज्यसभा होती है। लोकसभा और राज्यसभा के जो MP होते हैं इनके कॉन्टेक्स्ट में, और 194 जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के जो MLA होते हैं, ठीक है, जो विधायक जी होते हैं, विधायक विधायक होते हैं, और ये जो कि संसद होते हैं, जो संसद होते हैं, इनके कॉन्टेक्स्ट में ये बातें की जा रही। तो यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये है, इनको प्रिविलेजेस वगैरह दी गई, प्रिविलेजेस वगैरह दी गई। प्रिविलेजेस वगैरह का मतलब ये हो गया जो हाउस में, हाउस में या जो पार्लियामेंट कमेटी होती है या जो कमेटी होती है उसमें ये जो बोलते हैं। तो होता क्या है, बहुत सी बार आप देखेंगे बहुत से MP विधायक ऐसे वर्ड बोल जाते हैं कि एक आम आदमी को सुनने में बड़ा ही एक जटिल लगता है, क्योंकि ये रिप्रेजेंटेटिव ऐसा क्यों बोल जाते हैं, इनके ऊपर कार्रवाई नहीं होती। तो कार्रवाई यही है कि इनको आर्टिकल जो दिया गया है तो इसमें इनको छूटे, छूट या फिर विशेष अधिकार मिला गया है। दूसरी यह भी चीज़ है कि ये जो पार्लियामेंट होती है, पार्लियामेंट होती है जो, ठीक है, इसमें यह भी कहा गया है कि जो जुडिशरी होती है, जुडिशरी इसके काम यानी वर्क को पार्लियामेंट में फंक्शन नहीं किया जाए, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट एक केस को, ठीक है, कोई दिक्कत, एक्सेप्ट एक केस को लेकर के जब इनको इम्पीचमेंट किया जाए, इम्पीचमेंट मतलब हो जाएगा कोई जज, जो जज होते हैं, जजेस होते हैं high court and the supreme court के, उनका जब हटाने की प्रक्रिया लाई जाए तो उस केस में ये डिस्कस कर सकते हैं। जो पार्लियामेंट होती है कुछ बातें कर सकती है मतलब हटाने के बारे में। लेकिन इसके अलावा अगर हम बात करें कि नहीं भाई और भी चीज़ों को वर्डिक्ट को लेकर के पार्लियामेंट में डिस्कस की जाए तो ऐसा संभव नहीं है। ये संविधान के अनुच्छेद में भी मेंशन किया गया है, आप आगे देख पाएंगे। तो दरअसल यहाँ पे ये जो बताने का मेरा ऑब्जेक्टिव था, एक सेकेंड थोड़ा सा मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ, एक सेकेंड थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, ठीक है। तो इसमें जो बोला गया है कि भाई ऐसा है कि आप कुछ भी जो करते हैं कोई भी करते हैं, तो इसमें देखिए क्या कहा गया है यहाँ पे, देखिए corruption bribery members of the legislature erode fundamental of the parliamentary democracy. अगर आप करप्शन करते हो, घूस लेते हो, तो ये लोकतंत्र का कहीं ना कहीं हनन है, इस कॉन्टेक्स्ट में भी बात कर रहे हैं। इसके बाद यह भी देख लीजिए प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया इस कॉन्टेक्स्ट में इनका बहुत पुरजोर जो कि समर्थन किया, कहा ये जो वर्डिक्ट आया हुआ है सुप्रीम कोर्ट का बहुत ही कारगिल होगा। तो सबसे पहले आपको देखिए दो आर्टिकल ये आपको अच्छे तरीके से याद होना चाहिए, 105 आर्टिकल और 194 जो आर्टिकल है, ये दो आर्टिकल आपको अच्छी तरह से पता होना चाहिए कि वास्तव में इस आर्टिकल में कहने की कोशिश क्या कर रहे हैं। और दूसरी यह भी चीज़ है, जो आर्टिकल, आर्टिकल 121 है, इसमें ये कहा गया है कि पार्लियामेंट, पार्लियामेंट, मैं दूसरा बोर्ड ले लेता हूँ, 121, 121 जो आर्टिकल है इसमें ये बोला गया है जो पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट है इसके अंदर जो है कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के वर्क का, वर्किंग का जो है कि एनालिसिस या फिर डिस्कशन, डिस्कशन नहीं किया जा सकता, एक्सेप्ट इस केस में, एक्सेप्ट एक केस में जब इनको इम्पीचमेंट, मेंट, इम्पीचमेंट की जब हम बात करते हैं तो इस कॉन्टेक्स्ट में आप कर सकते हो, मतलब इनको हटाने के केस में बात कर सकते हैं, अदर केसेस में आप जो है कि डिस्कस नहीं कर सकते। अगर आपसे देखिए यहाँ पे सवाल कितना पूछा, पहली बात तो तीन आर्टिकल के बारे में पूछ लिया जाएगा, कौन सा ऐसा आर्टिकल है जिसमें प्रिविलेजेस वगैरह मिली हुई है संसद को 105, और कौन सा ऐसा आर्टिकल है जो MLA होते हैं, विधायक होते हैं, उनको प्रिविलेजेस छूट मिली हुई है 194 में। और ऐसे कौन सी आर्टिकल में बात की गई है कि कार्य जो कि आपका जुडिशरी जो है न्यायपालिका के कामों का जो कि एनालिसिस या फिर इस तरह के डिस्कशन नहीं किया जाएगा, तो ये 121 जो आर्टिकल है उस आर्टिकल में बोला गया है। तो आज का डिस्कशन इस कॉन्टेक्स्ट में हमने बात किया, छोटा सा आपको पता होना चाहिए। तो आज के डिस्कशन में इतना ही, तब तक के लिए thank you, thank you very much discussion.